नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत। आज हम साइंस के बहुत बेहतरीन क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन होंगे। सारे क्वेश्चन वन लाइनर क्वेश्चन होंगे और इंपॉर्टेंट है, आपको लाइन टू लाइन हम याद करा देंगे सारी चीज़ें। साथ ही साथ जो इन्फॉर्मेशन हमको देना होगा वो हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देते जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यदि आप हमारे चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। चलिए क्वेश्चन देखिएगा। एलपीजी नाम तो सुना ही होगा, में कौन सी गैस मुख्य रूप से प्रयुक्त होती है? तो इसका सही उत्तर है ब्यूटेन। तो एलपीजी तो सभी जानते होंगे, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस एलपीजी का फुल फॉर्म होता है। और रही बात ब्यूटेन, तो ब्यूटेन एक क्या है, हाइड्रोकार्बन है, जिसका फार्मूला होता है सी फोर एच टेन। आपने एलपीजी गैस में एक अजीब सी गंध भी महसूस की होगी, वो गंध आता है एथिल मरकैप्टन के कारण। एलपीजी गैस में डला होता है एथिल मरकैप्टन, इसके कारण गंध आता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। फिर हम देखते हैं कि रक्त कैंसर ल्यूकेमिया को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला रेडियो आइसोटोप क्या है? तो इसका उत्तर होगा कोबाल्ट सिक्सटी, इसके द्वारा इसको नियंत्रित किया जाता है ब्लड कैंसर को। वहीं जो आपका फास्फोरस थर्टी टू है उसके द्वारा हम इसको ल्यूकेमिया थेरेपी, नाम थोड़ा सा समझिएगा, ल्यूकेमिया थेरेपी है ना, थेरेपी दी जाती है फास्फोरस थर्टी टू के द्वारा। वहीं यदि हमें रक्त प्रवाह का पता लगाना है तो हम यूज करते हैं सोडियम ट्वेंटी फोर, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, चांदी का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? तो इसका उत्तर होगा अर्जेंटाइन अयस्क। नेक्स्ट, ट्रांजिस्टर बनाने में आमतौर पर किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये तो बहुत शानदार क्वेश्चन है, इसका उत्तर होगा सिलिकॉन। आधुनिक आवर्त नियमों का प्रतिपादन किसने किया? तो ये तो सब ज्यादातर बच्चे जानते होंगे, मोस्ले जी ने किया है, है ना। जब भी आधुनिक आवर्त नियम बोलेगा तो आपको ध्यान रखना है मोस्ले। वह धातु जो बल्बों के फिलामेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है वह है टंगस्टन। अच्छा, क्यों किया जाता है? तो टंगस्टन का जो गलनांक होता है और क्वथनांक होता है वो बहुत उच्च होता है, है ना, ये ध्यान रखिएगा, इसलिए टंगस्टन का यूज इसमें किया जाता है। और रही बात जो बल्ब होता है उसके अंदर गैस भी भरी होती है, आर्गन गैस होता है वो, वो भी ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट है जो आपका कपड़ा इस्त्री है को गर्म करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? यदि आप कपड़ा इस्त्री जिसको हम लोग आम आमतौर बोलते हैं कि आयरन, है ना, तो हमारी भाषा है, लेकिन हम आपको विज्ञान की भाषा में बता रहे हैं कि कपड़ा इस्त्री है ना, ताकि आप इजीली समझ पाएँ। कई बार आयरन बोलने से दिमाग में सीधा लोहा प्रकट हो जाता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा उसको। तो कपड़ा इस्त्री में अंदर में लगा होता है नाइक्रोम का तार। जैसे आप इलेक्ट्रिसिटी ऑन करते हैं तो वही नाइक्रोम का जो तार है वो गर्म होता है, फिर जो आपका कपड़ा इस्त्री है वो गर्म हो जाएगा, फिर आप प्रेस करते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा, पेट्रोल से लगने वाली आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये होता है आपका झाग वाला अग्निशामक, इसका यूज किया जाता है। फिर नेक्स्ट है, किसकी मौजूदगी।
निरंतर रहने से वायु में पीतल रंगहीन हो जाता है। तो हाइड्रोजन सल्फाइड ये यदि वहां मौजूद है तो पीतल जो है वो रंगहीन हो जाता है, ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट है रेडियो एक्टिविटी किसके द्वारा मापी जाती है? तो गाइटर काउंटर, ये ध्यान रखिएगा नाम, गाइटर काउंटर इसके द्वारा मापी जाती है। परमाणुओं में किसकी मौजूदगी में सॉरी को रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण ने सिद्ध किया? तो ये आपका आंसर होगा इसका न्यूक्लियस। फिर नेक्स्ट है लोहे को इस्पात में बदलने हेतु कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो इसका सही उत्तर होगा निकेल, निकेल मिलाया जाता है। फिर नेक्स्ट है परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर है रदरफोर्ड। वहीं इलेक्ट्रॉन की यदि खोज आपको पूछता है तो जे जे थॉम्सन जी, और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक, और आपका प्रोटॉन का खोज गोल्डस्टीन, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे देखते हैं, कौन सी गैस हरित घर प्रवाह में सॉरी प्रभाव में योगदान करती है? तो ग्रीन हाउस इफेक्ट की बात हो रही है, तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड मुख्य होता है आपका, और कुछ अन्य ग्रीन हाउसेस गैस भी होती है, जैसे उसी में आता है आपका जलवाष्प, मीथेन, ओजोन, ये सभी भी है, है ना, सी एफ सी। फिर नेक्स्ट है आपका कार्बन तत्व द्वारा किसके साथ मिलकर सबसे अधिक यौगिक बनाए जाते हैं? तो हाइड्रोजन। आपने क्लास नाइन्थ और टेंथ में पढ़ा भी होगा, हाइड्रोकार्बन करके अलग चैप्टर आपको मिलेंगे इसमें। तो सबसे ज्यादा जो कार्बन है वो हाइड्रोजन के साथ ही मिलकर यौगिक बनाता है, इसलिए वो हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है अणु के भाग में क्या होता है? तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, यही इसके उत्तर होंगे। इसके बाद हम देखते हैं सक्रिय पदार्थ जो क्षय होने के बाद सीसा में अंतिम रूप से बदले जाते हैं। ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से आपको समझना पड़ेगा इसको। इसका उत्तर होगा समस्त रेडियोधर्मी तत्व। नेक्स्ट है रसोई गैस एलपीजी किसका मिश्रण है? तो ब्यूटेन और प्रोपेन दोनों ही आपका हाइड्रोकार्बन है, ब्यूटेन और प्रोपेन है ना, इसका मिश्रण होता है इसमें। नेक्स्ट है वह धातु जिसका गलनांक इतना कम है कि वह हाथ में ही रखे तो पिघल जाएगी, और इसका सही उत्तर होगा गैलियम। और भी इसमें क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे वह धातु जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो आपको लेना है आंसर मरकरी, पारा, है ना। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, किन गैसों के मिश्रण का प्रयोग गोताखोर सांस लेने के लिए करते हैं? गोताखोर का मतलब जो पानी में अंदर ही अंदर तैरते हैं, तो वो एक सिलेंडर रखे रहते हैं, उस सिलेंडर के अंदर होता है ऑक्सीजन और हीलियम, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। पानी के अंदर ऑक्सीजन सिलेंडर है ना, उसके अंदर होता है ऑक्सीजन और हीलियम, ये दोनों गैसों को मिश्रण किया जाता है। फिर नेक्स्ट है एल्युमिनियम धातु से बनाया गया मिश्र धातु क्या बनाने के काम आता है? तो इसका सही उत्तर होगा दवा, हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बे के पुर्जे बनाने में। अगला है कौन सा पदार्थ प्रकृति सॉरी प्रकृति में तीन अवस्थाओं में पाया जाता है?
तीन अवस्था मतलब ठोस, द्रव और गैस। तो इसका सही उत्तर होगा जल। जल आपने देखा होगा तो द्रव के रूप में मिलता है आपको, फिर जब वो बर्फ बन जाता है तो ठोस अवस्था में आ जाता है, और फिर से जब भाप में परिवर्तित होता है, जल चक्र आपने पढ़ा होगा, तो वो गैस के रूप में आपको दिखता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये तीनों अवस्था में पाया जाता है। नेक्स्ट है, कृत्रिम वर्षा कराने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर आयोडाइड, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, किस रेडियोधर्मी तत्व की किरणों का उपयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है? बहुत शानदार क्वेश्चन है, इसका उत्तर होगा कोबाल्ट सिक्सटी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह सिद्धांत किसने दिया कि परमाणु सबसे छोटा कण है जो स्वतंत्र रूप से रह सकता है? इसको बताया था डाल्टन ने। भारत में यदि बात करें तो सर्वप्रथम इसको बताया था महर्षि कणाद जी ने। फिर अगला दिखेगा, किसकी मात्रा स्टील में कठोरता प्रदान करने के लिए मिलाई जाती है? तो ये होगा मैग्नीज। फिर नेक्स्ट है, कार्बन अपर्याप्त ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है तो कौन सी गैस निर्मित होती है? और ये होगा आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसको हम लोग दम घोटू गैस भी कहते हैं। और एक चीज इसमें और ध्यान रखिएगा, देखिए अभी क्या बोला गया कि अपर्याप्त ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कम है, लेकिन जब हम कार्बन को पर्याप्त ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाएंगे तो वो बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड अर्थात CO2। अभी कार्बन मोनोऑक्साइड बना था CO, लेकिन जब पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन लेकर हम कार्बन के साथ रिएक्शन कराएंगे तो बनेगा carbon dioxide CO2। Okay, next, pencil lead किसे कहा जाता है? तो ग्रेफाइट को कहा जाता है। जो आप पेंसिल यूज करते हैं है ना, उसमें ग्रेफाइट होता है, जो कि कार्बन का एक अपर रूप है। कार्बन के ऐसे दो अपर रूप होते हैं, हीरा और ग्रेफाइट, जिसमें से हीरा तो आप डेफिनेटली जानते होंगे, ये ग्रेफाइट के बारे में आपको बताया हूँ। फिर नेक्स्ट है, जियो के दांतों व हड्डियों के निर्माण में मुख्य रासायनिक पदार्थ क्या होता है? तो ये होता है कैल्शियम फास्फेट। किसी किसी के शरीर में बहुत ज्यादा होता है ये कैल्शियम फास्फेट, ऐसे कैल्शियम कार्बोनेट भी होता है, है ना, लेकिन हम इसमें देख रहे हैं मुख्य रासायनिक पदार्थ, तो कैल्शियम फास्फेट अपने को आंसर लेना है। फिर नेक्स्ट है, चूने का पानी किसकी उपस्थिति के कारण वायु में रखने पर दूधिया हो जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। रही बात चूना, तो चूना आप सभी जानते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, जिसका रासायनिक सूत्र होगा CaO। फिर नेक्स्ट है, औद्योगिक पैमाने पर अमोनिया का उत्पादन किस विधि द्वारा किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है, हैबर विधि, ये ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट है, फोटोग्राफी में कौन सा यौगिक प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर ब्रोमाइड, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। फिर नेक्स्ट है, परमाणु के नाभिक के अवयव कौन कौन से हैं? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। फिर नेक्स्ट है, कोल्ड ड्रिंक्स के दाब के अंतर्गत गैसों में से क्या उपस्थित रहता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका कार्बन डाइऑक्साइड, यही गैस है, जैसे आप कोल्ड ड्रिंक पियेंगे तो आपको ढकार के रूप में ये बाहर आता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें भारी जल का प्रयोग न्यूट्रॉन की गति को कम करने के लिए किया जाता है? तो नाभिकीय रिएक्टर, है ना, इसमें जो आपका डी टू ओ होता है, भारी जल जिसे हम कहते हैं, है ना, इसका रासायनिक नाम है deuterium oxide, D two O, clear. तो इसका उपयोग न्यूट्रॉन की गति को कम करने के लिए हम नाभिकीय रिएक्टर में करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टील में संक्षारण प्रतिरोध कौन सा तत्व उत्पन्न करता है? तो ये है भैया संक्षारण आपने पढ़ा होगा, है ना, तो जंग से बचाने के लिए जो संरक्षण किया जाता है वो है आपका निकेल, ध्यान रखिएगा।
इसके बाद देखिएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड सूत्र वाले रासायनिक यौगिक का नाम क्या है? तो इसको हम लोग कास्टिक सोडा के नाम से भी जानते हैं। आपको देखो सोडा में बहुत कंफ्यूजन रहता है, ये आपका कास्टिक सोडा हो गया, वही खाने का भी सोडा आता है जिसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3, और आपका धावन सोडा भी आता है जो कपड़े धोने का सोडा होता है वो होता है, है ना, और उसका रासायनिक सूत्र होता है Na2CO3 और उसका रासायनिक नाम है सोडियम कार्बोनेट, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। जब भी खाने की बात आएगी तो बाई शब्द उसमें जुड़ा रहता है, सोडियम बाइकार्बोनेट। आप ऐसे भी इसको समझ सकते हैं कि घर में खाना कौन बनाता है, तो बाई बनाता है ना, तो सोडियम बाइकार्बोनेट तो खाने के लिए यूज हो जाएगा ऐसा। चलिए आगे देखिएगा, ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध है? तो इसका सही उत्तर होगा हाइड्रोजन। कई लोग इसको रॉन्ग आंसर समझ लेते हैं और नाइट्रोजन को सही उत्तर समझते हैं। तो देखिए अभी हमारा क्वेश्चन पूछा है ब्रह्मांड में, पूरे ब्रह्मांड की बात हो रही है, ना कि पृथ्वी का वायुमंडल की मैं बात कर रहा हूं। जब भी हम पृथ्वी की वायुमंडल की बात करेंगे तो वहां हम कह सकते हैं नाइट्रोजन। क्लियर। नेक्स्ट है, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है, तो ये यूरेनियम डेटिंग से किया जाता है, है ना। वहीं अगर क्वेश्चन आता है कि जीवों की आयु का आकलन किससे करेंगे, तो उसके लिए आंसर हो जाएगा आपका कार्बन डेटिंग। फिर नेक्स्ट है, सबसे भारी धातु है तो ओस्मियम, सबसे हल्की धातु सबको मालूम है लिथियम, और सबसे हल्का तत्व तो ये है आपका हाइड्रोजन। तो इस प्रकार हमने बहुत सारे क्वेश्चन देखे जो कि वन लाइनर क्वेश्चन है। ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो जरूर इन सभी क्वेश्चन को आप पढ़ लीजिएगा, यही परीक्षा में आने वाला है। ठीक है friends, thank you so much for listening and watching my video.